Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास है वीवो का Y35 तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा इस फ़ोन के टॉप 10 प्लस हिडन फीचरों के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग रहेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। इस फ़ोन की फ्लैश लाइट है, इसको आप ऑन करना चाहते हो तो अपने फ़ोन को सेक करके फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हैं। चलिए उसको इनेबल करने के लिए फ़ोन की सेटिंग में जाइए और यहाँ से स्क्रॉल करके फिर से आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी में चले जाना है। फिर से आपको स्मार्ट मोशन पर क्लिक करना है। इस फ़ोन के अंदर आपको स्मार्ट फीचर देखने को मिलते हैं स्क्रीन शॉट के और आपके स्क्रीन कंट्रोल के काफ़ी अच्छे फीचर। चलिए सभी के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। इस फ़ोन में आप अलग तरीके से स्क्रीनशॉट को बना सकते हैं। उसको बनाने के लिए आपका जो कंट्रोल सेंटर रहेगा इस तरह से इसको ओपन कीजिए, एस कैप्चर पर क्लिक कीजिए, जिसके बाद आपको यहाँ पे फनी स्क्रीनशॉट देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे स्क्रीनशॉट के जो फीचर रहते हैं वो अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे हार्ड टाइप बहुत सारी इमोजीस हैं, यहाँ पे आप उनको लगा के सेट कर लीजिए और सेव कर दीजिए। तो इस टाइप का आपको स्क्रीनशॉट देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही आपको एस कैप्चर में काफ़ी ऐसे फीचर देखने को मिलते हैं जो किसी फ़ोन में देखने को नहीं मिलेंगे। इस पर ही क्लिक करके आप फनी स्क्रीनशॉट पर जाइए और यहाँ पे आप लेसो स्क्रीनशॉट के लिए सेलेक्ट कीजिए। अब एरिया को आप सेलेक्ट करके स्क्रीनशॉट को इस तरह से बना सकते हैं। तो है ना कितना अमेजिंग फीचर, मतलब अपने हिसाब से आप स्क्रीनशॉट को इस फोन में बना सकते हैं। इस फोन के अंदर आपको थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट लेने का भी ऑप्शन अवेलेबल रहता है। इस तरह से क्लिक करने के बाद आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को बना पाएंगे। अगर चाहिए आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट तो नॉर्मल स्क्रीनशॉट क्लिक करने के बाद आपको क्या करना होगा, सिंपल इस तरह से क्लिक कीजिए और यहाँ स्क्रॉल पर क्लिक कर दीजिए तो आपका ये लॉन्ग भी ऑटोमेटिक हो जाता है। चाहे तो अपने हिसाब से भी इसको लॉन्ग करा के आप लॉन्ग बना सकते हैं। इस फोन में आपको बहुत ही अच्छे ऐसे जेस्चर एंड मोशन देखने को मिलेंगे जो कि काफ़ी यूजफुल रहते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप एक स्क्रीन में दो एप्लीकेशन को सेम टाइम में यूज कर सकते हैं। उसका यूज़ करने के लिए पहले तो किसी एक ऐप्स को ओपन कर लीजिए। इसके बाद अगर आप इस स्क्रीन को चालू रखना चाहते हैं, दूसरी एप्लीकेशन को भी ओपन करना चाहते हैं तो थ्री फिंगर लीजिए, इस तरह से आप कर दीजिए तो आपका ये ऊपर चला जाएगा। नीचे की ओर किसी भी ऐप्स को आप ओपन कर सकते हैं जो कि नीचे आपको देखने को मिल रहे हैं। अब जैसे कि मैसेंजर है, इसको ओपन कर लीजिए तो ये आपका ओपन हो चुका है। ऊपर यूट्यूब है, तो दोनों को आप सेम टाइम में यूज कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपकी ऑटो स्क्रीन ऑन का भी फीचर देखने को मिलता है जो कि स्मार्ट मोशन नाम से आपको देखने को मिल जाएगा। इसको चालू करने के लिए फ़ोन की सेटिंग में जाइए, सेटिंग में जाके यहाँ से हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे की ओर आ जाइए। फिर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर देखने को मिल जाता है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी। इस पर क्लिक करके आपको स्मार्ट मोशन पर क्लिक करना होगा। अब आपको देखने को मिलेगा ऑटो स्क्रीन ऑन ऑफ। इस पर क्लिक करके राइज टू एयर को इनेबल कर लीजिए। अब आपका फ़ोन टेबल पर रखा होगा, इसको जैसे आप उठाएंगे तो ऑटोमेटिक जो आपकी स्क्रीन रहेगी वो ऑन हो जाएगी। देख सकते हो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाती है। इस तरह से आप इसको चालू कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर double tap turn on screen का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर चाहें तो आप उसको भी चालू कर सकते हैं। उसको चालू करने के लिए सिंपल आपको यहीं पर रहना होगा। Double tap to light to light का एक ऑप्शन रहेगा, इसको इनेबल करा के आप इसको चालू करा सकते हैं। और जिसके बाद आपको double tap to turn off का भी ऑप्शन है, अगर आप इसको भी चालू कर लेंगे तो डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ कर सकते हैं और डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ये भी फीचर फ्रेंड इस फोन में अवेलेबल मिल जाता है। इसके बाद आपको इस फोन में ऐसे फीचर देखने को मिलते हैं जो शायद किसी फ़ोन में नहीं मिलेंगे। यहाँ पर आपको shake to turn on screen का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल कर देना है। अब आपकी लॉक स्क्रीन रहेगी, इसको इस तरह से ऑन रहने दीजिए और अपने फ़ोन को सेक कीजिए तो आपकी जो फ्लैश लाइट रहती है वो ऑन हो जाएगी।
इस फ़ोन का जो वॉल्यूम डाउन बटन रहता है, इसको प्रेस कराकर भी आप फ्लैश लाइट को ऑन करा सकते हैं। लॉक स्क्रीन पर फ्लैश लाइट को ऑन कराना चाहते हैं तो वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस करा के रखिए तो आपकी जो फ्लैश लाइट रहती है वो ऑन हो जाती है। अगर आप चाहें तो इसकी जगह पर किसी दूसरे एप्लीकेशन को लगा सकते हैं, दूसरी एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकते हैं। इसको चालू करने के लिए आपको फिर से सेटिंग में जाना रहेगा, फिर से ही शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी में चले जाइए। फिर आपको क्विक एक्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ क्लिक करके जो भी कंट्रोल यहाँ पर देखने को मिलते हैं उनको लगा सकते हैं। जैसे कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, इसके साथ ओपन कैमरा है, फेसबुक है और किसी ऐप्स को सेट करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके किसी ऐप्स को भी आप लगा सकते हैं, वॉल्यूम डाउन से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको इजी टच का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आईफोन जैसे फोनों में आपको देखने को मिलता है। उसको चालू करने के लिए आपको फिर से शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी में चले जाना होगा। तो यहाँ पर आके आप देख सकते हो इजी टच का ऑप्शन है, यहाँ क्लिक कीजिए और इसको इनेबल कर लीजिए। अब आपको एक बॉल्स देखने को मिलेगी आपकी स्क्रीन पर, इस पर टैप करके आपको बहुत सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, इनमें से आप इनको यूज कर सकते हैं, जैसे कि स्क्रीनशॉट है, calculator, screen recording, flash light, search और इजी टच सेटिंग भी मिल जाती है। इस पर क्लिक करके आप इसकी सेटिंग को कर सकते हैं, जैसे कि डबल टैप पे आप क्या रखना चाहते हो, सिंगल टैप पे क्या रखना चाहते हो, इस तरह के बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं जो कि अपने हिसाब से आप चाहें तो सेट कर सकते हैं। अब यहीं से थोड़ा सा बैक आ जाइए। बैक आने के बाद आपको देखने को मिलेगा face beauty for video call. इस पर क्लिक करके इस ऑप्शन को जब आप इनेबल करेंगे तो आपके फ़ोन पर जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह होगी तो वीडियो कॉलिंग में आपका जो फेस रहेगा उस पर वीडियो होके जाएगा ऑटोमेटिक उधर, तो आपकी इस तरह से वीडियो कॉल पर वीडियो मोड भी आप लगा सकते हैं। किसी और ऐप्स के लिए आप सेट करना चाहते हैं तो मोर ऐप्स पर क्लिक करके दूसरे ऐप्स को भी आप ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा बैक आने के बाद अब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है फ्लैश नोटिफिकेशन। इस पर क्लिक करके अगर आप इस फीचर को इनेबल रखेंगे तो आपके फ़ोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आती है तो आपके फ़ोन पर जब भी कॉल आएगी तो आपकी जो फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक होगी, तो आपको पता चलेगा कि आपके फ़ोन पर कॉल्स पे फ़ोन वगैरह आ रहा है। तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर शेड्यूल टैक्स का एक ऑप्शन रहता है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपने फ़ोन को शेड्यूल पर डाल सकते हैं, पावर ऑन ऑफ के लिए, वाइब्रेट के लिए ऑन ऑफ पर डाल सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे कस्टम देखने को मिलेंगे जैसे, तो ये सब फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। बैक आने के बाद आपको वन हैंड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको इनेबल रखना चाहते हैं तो यहाँ से आके इनेबल कर लीजिए। हैंड मोड पर लगाने के लिए इस तरह से स्क्रीन पर क्लिक कीजिए तो आपका फ़ोन वन हैंड मोड पर आ जाएगा। इसका डायरेक्शन भी इस तरह से क्लिक करा के आप बदल सकते हैं और इसको बड़ा छोटा भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फोन में वन हैंड मोड का भी आप यूज़ कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको ऐसे फीचर देखने को मिलते हैं जो कि स्क्रीन ऑफ में ही आप कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि म्यूजिक, अपने फ़ोन को स्क्रीन के अनलॉक कराना। तो इनके सभी को चालू करने के लिए आपको फिर से फ़ोन की सेटिंग में जाना रहेगा। इसके बाद स्क्रॉल कीजिए और सबसे लास्ट में आ जाइए, फिर से ही आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फिर से ही स्मार्ट मोशन पर क्लिक कर देना है, स्मार्ट बैक पर क्लिक करना है। फिर आप देख सकते हो आपको देखने को मिल जाता है स्वाइप अप टू अनलॉक। इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन ऑफ रहेगी। स्क्रीन ऑफ पे जब फिंगर वन फिंगर लेंगे इस तरह से आप करेंगे तो आपका ये फ़ोन रहेगा वो अनलॉक हो जाएगा। देख सकते हैं स्क्रीन ऑन ऑटोमेटिक हो गई है। इसके बाद आपको देखने को मिल जाता है slide down to take photo. जब आप इसको इनेबल रखेंगे तो आप वन फिंगर को इस तरह से डाउन करेंगे तो आपका जो सेल्फी कैमरा रहता है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा कुछ इस तरह से, जैसे कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ। कुछ इस तरह से डाउन करने पे आप कैमरे को ओपन करा सकते हैं। जैसा कि देख सकते हो कैमरा ओपन हो चुका है। लॉक स्क्रीन पे ही आप अगर म्यूजिक को प्ले करना चाहते हो तो यहाँ से इस फीचर को इनेबल कीजिए। अब आप स्क्रीन को लॉक कीजिए और स्क्रीन पर एम को टाइप कर दीजिए तो आपका म्यूजिक प्ले हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हो एक म्यूजिक प्ले हो चुका है। इसको स्टॉप भी कर सकते हो, गाने को नेक्स्ट भी कर सकते हैं। चलिए इसके बारे में भी जानते हैं क्या क्या करना होगा। इसको नेक्स्ट करने के लिए नीचे वाला ऑप्शन रहेगा, इसको इनेबल कर दीजिए। अब लॉक स्क्रीन पर आप म्यूजिक को प्ले कर सकेंगे, इस तरह से नेक्स्ट कर सकेंगे और इस तरह से प्रीव्यू करके गाने को पीछे कर सकेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ये भी सारी सेटिंग देखने को मिल जाती है। नीचे को ओर आएंगे तो यहाँ पर ई का एक ऑप्शन रहता है देखने को, इस पर क्लिक करके आप किसी ऐप्स को लगा सकते हैं। जैसे कि ई टाइप करने पे आप किसको लगाना चाहते हैं, जैसे क्रोम ब्राउजर, कैलकुलेटर या फिर अपना एक्सप्लोरर, जो भी आप लगाना चाहें, प्ले स्टोर वगैरह, उसको आप सेट कर लीजिए। अब लॉक स्क्रीन पर आप ई को टाइप करेंगे तो आपका जो ब्राउज़र रहेगा, जो भी आपने सेट करके रखा है, वो आपका ओपन हो जाएगा। जैसे मैंने ई के लिए टाइप किया तो मैंने प्ले स्टोर लगा रखा था, तो देख सकते हो डायरेक्टली प्ले स्टोर ओपन हो चुका है। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे ई से भी आप कुछ भी लगा सकते हैं। तो ये सब फीचर आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन के कंट्रोल के देखने को मिल जाते हैं। अगर इस फ़ोन के अंदर आप फ्लोटिंग विंडो का यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन अवेलेबल है। उसको लाने के लिए पहले तो आपको किसी ऐप्स को इस तरह से ओपन कर लेना है और ऐप्स ओपन करके रीसेंट बटन को प्रेस कर दीजिए कुछ इस तरह से। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ इस आइकन पर साइड पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर आप देखने को मिल जाता है आपको स्मॉल विंडो। इस पर क्लिक करा के आप इसको छोटे एरिया में यूज़ कर सकते हैं। इसको कहीं भी इस तरह से रख सकते हैं, मूव करा सकते हैं, नीचे की ओर किसी भी ऐप्स को आप दूसरे को यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडो भी देखने को मिल जाता है। इसको और बड़ा करना है तो इस तरह क्लिक करके आप इसको फुल कर सकते हैं और इसको रिसेंट भी क्लिक करके आप छोटा भी कर सकते हैं। जैसे कि आपने इसमें क्लिक कर रखा है, अब आपको और छोटा करना है तो यहाँ क्लिक करके और भी छोटा कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं आपका पॉपअप में ही आ चुका है। इसको यहीं से क्लिक करके आप इसको बड़ा करके भी यूज़ कर सकते हैं। क्लोज करना है तो यहाँ क्लिक करके क्लोज भी कर पाएंगे। इस फ़ोन में जब आप चार्जिंग करते हो तो जो आपका एनिमेशन आता है, आप जो स्टाइल होती है एनिमेशन की उसको भी बदल सकते हैं। उसको बदलने के लिए फ़ोन की सेटिंग में जाइए, सेटिंग में जाके यहाँ से स्क्रॉल कीजिए कुछ इस तरह से। जाने के बाद आपको डायनेमिक इफेक्ट्स देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक कीजिए। चार्जिंग एनिमेशन पर क्लिक करके आप चार्जिंग एनिमेशन को बदल सकते हैं। तो जो वही एनिमेशन आपको अच्छा लगे यहाँ आके आप लगा सकते हैं। बहुत सारे एनिमेशन अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से आके इसको अप्लाई कर दीजिए तो आपका एनिमेशन चेंज हो जाएगा। इसके बाद जो फेस का एनिमेशन रहता है, फेस अनलॉकिंग में आपको देख सकते हो यहाँ पे एक देखने को मिलता है एरिया में, उसको भी बदल सकते हैं। इसके लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना रहेगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फेस के एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे। जो भी आप लगाना चाहें यहाँ से आके उसको भी आप सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से अप्लाई कर दीजिए तो आपका ये भी चेंज हो जाएगा। उनकी जो स्क्रीन होती है, अब आप इसको अनलॉक करते हैं कुछ इस तरह से अपने फ़ोन को स्क्रीन की जो अनलॉक रिंग रहता है इसको आप जब इस तरह से अनलॉक करते हैं तो नॉर्मल इफेक्ट्स आता है। आप यहाँ पे इफेक्ट्स को भी ऐड कर सकते हैं। उसको ऐड करने के लिए फ़ोन की सेटिंग में जाइए, यहाँ से आके हल्का सा स्क्रॉल कीजिए, फिर से आपको यहाँ पर क्लिक करना रहेगा जो कि रहेगा डायनेमिक इफेक्ट्स। इस पर क्लिक करके unlock and enter home screen का एक ऑप्शन रहता है, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ बहुत सारे एनिमेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। इन पर क्लिक करके आप यहाँ चेक कर सकते हो, कुछ इस तरह से एनिमेशन आएगा। इस पर क्लिक कीजिए कुछ इस तरह से, तो बहुत सारे एनिमेशन अवेलेबल है। तो जो भी आप लगाना चाहें उसको सेट कर लीजिए। अगर आपने ये वाला सेट कर लिया है तो अब आप देखेंगे होम स्क्रीन पर जाके जैसे आईफोन में आपको फील आता है कुछ इसी तरीके से आपको इस फोन में आईफोन का जैसा फील नजर आएगा, जिसकी स्क्रीन अनलॉक में देख सकते हो कुछ इस तरह से। तो ये भी आप लगा सकते हो। तो काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर इस फोन में देखने को मिलते हैं। आपको कौन सा फीचर इस फोन का सबसे बेस्ट लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बताएं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ अमेजिंग फीचर जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर चुका हूँ। अगर फ्रेंड्स आपको इनमें से कोई सा फीचर अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं। अगर ऐसे और फीचरों के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। नए नए अपडेट में ऐसे फीचर आपको देखने को मिलते रहेंगे और नए नए अपडेट कब कब मिलने वाले हैं इस फोन में, कौन कौन से सॉफ्टवेयर में, कौन कौन से अपडेट में कौन कौन से नए नए फीचर ऐड हुए हैं, उन सभी के बारे में ही इसी वीडियो पता चलेगा। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.